हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि अगर आप मछली खाते हैं तो आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने कांटे वाली मछली खाई हो और आपके गले में उसका कांटा फंस गया हो। ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है और यह समस्या आपके लिए मुश्किलें बढ़ा सकती है, क्योंकि गले में कांटे के फंसने पर आपके लिए कुछ भी खाना या पीना मुश्किल हो जाएगा। दोस्तों, यूँ तो मछली खाते समय इसका कांटा गले में फंसना एक आम बात मानी जाती है और ज़्यादातर मामलों में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन साधारण घरेलू नुस्खे से किया जा सकता है, जिसके लिए हमें उसकी जानकारी होना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, मछली खाते समय गले में कांटा फंसने पर ऐसे बहुत कम मामले होते हैं जिसमें हमें मेडिकल इमरजेंसी की ज़रूरत पड़ती है। हालांकि गले में कांटा फंसने पर किसी भी व्यक्ति को घबराहट होना आम बात है और जब तक कांटा गले से नहीं निकल जाता तब तक हमें चैन नहीं मिलता है। दोस्तों, मछली खाते समय गले में कांटा फंसने पर दर्द होना भी एक आम बात है और साथ ही गले में इरिटेशन भी होने लगती है। कई बार कांटा स्टोमैक में चला जाने के बावजूद आपको ऐसा फीलिंग्स होगा कि यह अभी भी गले में फंसा हुआ है। ऐसा उस कंडीशन में होता है जब कांटा आपके गले को खरोच पहुंचाते हुए आपके पेट में चला जाता है। दोस्तों, अब मैं बताऊंगा कि कब मछली का कांटा आपको नुकसान नहीं पहुंचाता है। मछली खाते समय गले में कांटा अक्सर ऊपर में ही फंस जाता है, लेकिन खांसने से उसकी पकड़ ढीली पड़ जाती है। ऐसा करने से या तो खांसी के साथ बाहर आ जाता है या फिर पेट में चला जाता है। एक बार कांटा पेट में चला जाने के बाद यह आपके शरीर को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि मछली का कांटा गले में फंस जाए तो क्या करना चाहिए। दोस्तों, अगर किसी के गले में मछली का कांटा अटक जाए तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आप लोगों को पांच ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगा जिससे आपके गले में फंसा हुआ मछली का कांटा आसानी से निकल जाएगा। तो मछली का कांटा निकालने के लिए उपाय नंबर वन, दोस्तों आप चावल यानी कि पके हुए चावल को ले लीजिए, फिर इसे हाथों से मसल कर इसकी गोली बना लीजिए। दोस्तों, अगर कांटा गले में अटक गया है तो आप चावल के इस गोले को बिना चबाए धीरे धीरे निकल जाए। आप दो से तीन गोले ऐसे ही निकल जाए। दोस्तों, ऐसा करने से मछली का कांटा आपके पेट में चला जाएगा। नेक्स्ट, मछली का कांटा निकालने के लिए उपाय नंबर टू, दोस्तों अगर चावल उपलब्ध ना हो तो आप रोटी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सिर्फ सूखी रोटी को ही थोड़ा ऐसा चबाकर निगल जाए, इससे कंठ में फंसा हुआ मछली का कांटा पेट के अंदर चला जाएगा। नेक्स्ट, मछली का कांटा निकालने के लिए उपाय नंबर थ्री, दोस्तों, अगर किसी व्यक्ति के गले में मछली का कांटा फंस जाए तो उस व्यक्ति को पके हुए केले खा लेना चाहिए। पके हुए केले का टुकड़ा बिना चबाए निगल जाए, इससे मछली का कांटा पेट के अंदर चला जाएगा। नेक्स्ट, मछली का कांटा निकालने के लिए उपाय नंबर फोर। दोस्तों, मछली का कांटा निकालने के लिए आप चूड़ा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप पानी में भीगे हुए चूड़ा को हाथ से मसल कर उसकी गोली बना लीजिए। इसे भी दो से तीन गोली को निगल जाए। ऐसा करने से गले में अटका हुआ कांटा पेट के अंदर ही चला जाएगा। नेक्स्ट, मछली का कांटा निकालने के लिए उपाय नंबर फाइव। दोस्तों, मछली का कांटा निकालने के लिए जैतून का तेल सबसे अच्छा उपाय है। इसलिए मछली का कांटा अटक जाए तो जैतून का तेल को पी लेना चाहिए। यह तुरंत थूक में नहीं मिलता है, जिससे यह मछली के कांटे को गले से नीचे उतारने के लिए अच्छा उपाय है। यह मछली के कांटे को चिकना करके फिसलने पर मजबूर कर सकता है। तो दोस्तों, आपके या आपके बच्चे के साथ कभी ऐसा नौबत आ जाए तो आप इन उपायों को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। परंतु अगर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही हो तो डॉक्टर से अवश्य मिले। तो दोस्तों, ये था कुछ घरेलू उपाय जिनसे आप गले में फंसे हुए मछली के कांटों को आसानी से निकाल सकते हैं। एट लास्ट दोस्तों, अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को SCRIBE नहीं किए हैं तो प्लीज़ अभी SCRIBE कर लें। Thank you very much.